क्लिप पर फिल्टर का प्रयोग। Apply a filter to a clip. Hello friends, tutor Mantra training में हम आपका स्वागत करते हैं और इस ट्यूटोरियल में बताएंगे कि Final Cut Pro में क्लिप पर फिल्टर्स का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है। जैसा कि हमने आपको पिछले ट्यूटोरियल में बताया कि Final Cut Pro में फिल्टर लगाने की कई सारी विधियां हैं, कई सारे तरीके हैं जिनका प्रयोग प्रोफेशनल अपनी आवश्यकता अनुसार करते हैं, अपनी सुविधा अनुसार करते हैं। अधिकतर प्रोफेशनल्स वीडियो फिल्टर्स को प्रयोग करने के लिए ब्राउज़र विंडो में इफेक्ट टैब का प्रयोग करते हैं। इफेक्ट टैब यदि आपके कभी-कभी क्या होता है, इफेक्ट टैब आपका नहीं आ रहा होता है तो इफेक्ट टैब आपका कैसे आएगा, विंडो में जा करके इफेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करें या कमांड 5 का प्रयोग करें। जैसे आप इसका प्रयोग करेंगे आप देखेंगे इफेक्ट टैब आपके ब्राउज़र में आ जाएगा। ब्राउज़र में आने के बाद आप जब इस पर ब्राउज़र पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से कुछ आएगा। यहाँ पर कई सारे बिन्स आपको दिखाई पड़ेंगे। इसमें जो तीसरे नंबर का जो बिन है ये वीडियो फिल्टर्स है। इस वीडियो फिल्टर्स के ट्रायंगल पर क्लिक करने के बाद आपके सामने वो पूरी लिस्ट आ जाती है जितने की फिल्टर्स आपके सिस्टम में अवेलेबल हैं। ये बिन जो है कैटेगरी है, कैटेगरी के अनुसार फिल्टर्स को डिवाइड करके सिस्टम में रखा गया है कि यदि आपको एक फिल्टर एक ही क्लिप पे लगाना है तो आपको टाइमलाइन पे क्लिप सेलेक्ट करने की आवश्यकता नहीं है। यदि आपको एक से अधिक क्लिप पे एक साथ लगाना है तो सबसे पहले उसको सेलेक्ट करना पड़ता है, उसके बाद यहाँ से पिक एंड ड्रॉप के द्वारा यहाँ पर फिल्टर लगाया जाता है। पहले हम एक क्लिप पे लगा के देखते हैं। यहाँ पर हमने लगाया, इमेज कंट्रोल पे चलते हैं, सेफिया ऑप्शन है, सेफिया को उठाते हैं और यहाँ पे ड्रॉप करते हैं। आप सेफिया देखिए कि आपकी ये क्लिप का कलर चेंज हो गया है क्योंकि हमने इस पर फिल्टर का प्रयोग कर दिया है। यदि हम चाहते हैं कि कई सारे क्लिप एक साथ हो तो आप सबसे पहले उन क्लिप को सेलेक्ट कर लें जिन पर आपको फिल्टर्स लगाना है। उसके बाद उस फिल्टर को सेलेक्ट करें, सेलेक्ट करने के बाद ड्रॉप करें। अब हम यहाँ पे टिंट को लेते हैं, टिंट को ऐसे पिक करेंगे और यहाँ पे ड्रॉप करें। अब आप देखिए यहाँ पे इस सारी क्लिप्स का कलर चेंज हो गया है। यहाँ पर हमने पहले सेफिया लगाया था, यहाँ हमने टिंट लगाया। तो यदि आपको एक क्लिप पे लगाना है तो आपको सेलेक्ट करने की आवश्यकता नहीं है। यदि आपको एक से ज़्यादा क्लिप पे लगाना है तो उसको पहले सेलेक्ट करना होगा, फिर इफेक्ट टैब से फिल्टर को पिक एंड ड्रॉप के द्वारा प्रयोग करना होगा। दूसरा तरीका ये होता है जब हम लोग प्रयोग करते हैं, इसको हम अंडू करते हैं। यदि हम इसी क्लिप पे दूसरी विधि से सेफिया लगाना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले इफेक्ट टैब में जाना होगा। इफेक्ट टैब में जाने के बाद वीडियो फिल्टर पे, वीडियो फिल्टर के बाद हमें जाना होगा इमेज कंट्रोल। इमेज कंट्रोल में आप देखेंगे, इमेज कंट्रोल में आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको सेफिया मिलेगा, इसको आप क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद इस पर आपको वो इफेक्ट मिल गया है। इसी प्रकार यदि आपको एक से ज़्यादा क्लिप पे लगाना है तो उन सारी क्लिप्स को सेलेक्ट करें, इफेक्ट में जाएं, इफेक्ट में जाएं, वीडियो फिल्टर में जाएं, वीडियो फिल्टर में जाने के बाद हम जाते हैं image control, image control by tint. अब आप देखिए इन सारी क्लिप पर भी टिंट लग गया है। यदि आप मेनू बार से इफेक्ट को प्रयोग करना चाहते हैं तो आपको पहले टाइमलाइन पे क्लिप को सेलेक्ट करना होगा, देन आपको उस फिल्टर का चुनाव करना होगा।